आज एक वीडियो खोड़ स्वास्थ्य केंद्र का सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें एक व्यक्ति के द्वारा खोड़ स्वास्थ्य केंद्र के अंदर दो युवकों को मां बहन के गंदी गंदी गालियां देते हुए थप्पड़, घूसों, चप्पल, जूते से मारपीट करते हुए दिखाया जा रहा है और जोर शोर से चीखते हुए वन एट वन बंद करने को कहा जा रहा है। जब वीडियो को देखकर आसपास के लोगों से जानकारी प्राप्त की गई तो चौंका देने वाली सच्चाई निकलकर सामने आई, जिसके अनुसार घटना दिनांक 31 जुलाई रात्रि की है, जिसके अनुसार पिछोर अनुविभाग के अंतर्गत आने वाले ग्राम गडुइया देवरी के जाटव समाज के दो युवकों की मोटरसाइकिल रोड पर असंतुलित होकर गिर गई, जिससे जाटव समाज के युवकों को कुछ चोट आई और युवकों ने 108 पर कॉल किया और खोड़ स्वास्थ्य केंद्र पर पहुंचे। उपचार के लिए खोड़ स्वास्थ्य केंद्र पर पदस्थ प्रभारी डॉक्टर साहब को बार बार बुलाया गया, परंतु बार बार बुलाने पर भी डॉक्टर अनुराग तिवारी के न आने पर जाटव समाज युवकों के द्वारा 181 पर कॉल कर अपनी समस्या से अवगत कराया गया। बस यही बात डॉक्टर अनुराग तिवारी को नागवार गुजरी और वह अपना मानसिक संतुलन खो बैठे और जाटव समाज के युवकों का उपचार न करते हुए उनको मां बहन की गंदी गंदी गालियां दी, जूते चप्पल और हाथों से मारपीट करते हुए 181 शिकायत बंद करने पर जोर देने लगे। इसी दौरान किसी अन्य साथी ने अपने मोबाइल से घटना का वीडियो बना लिया। वीडियो में स्वास्थ्य केंद्र पर स्टाफ का अन्य व्यक्ति भी दिखाई दे रहा है, जिसे डॉक्टर साहब डंडा लाने को कह रहे हैं। उक्त जाटव समाज के युवकों की मारपीट करने के बाद भी डॉक्टर अनुराग तिवारी को तसल्ली नहीं हुई और युवकों से उनके मोबाइल छीनकर अपने पास रख लिए और वहां से इसी हाल में भगा दिया गया। अब कुछ लोगों के द्वारा ये जानकारी भी प्राप्त हुई है कि उक्त घटना के वीडियो सामने आने के बाद डॉक्टर अनुराग तिवारी ने उक्त जाटव समाज के युवकों के खिलाफ खोड़ चौकी प्रभारी को एक आवेदन भी दिया है। खोड़ पर पदस्थ डॉक्टर की इस घटना ने सभी डॉक्टरों को शर्मिंदा किया है, क्योंकि हम लोग डॉक्टर को भगवान की श्रेणी में रखते हैं। सबसे ज्यादा अगर सम्मान किसी को मिलता है तो वो है डॉक्टर। पर खोड़ स्वास्थ्य केंद्र पर पदस्थ प्रभारी डॉक्टर अनुराग तिवारी का इस तरह से कृत्य कहीं ना कहीं पूरे डॉक्टर समाज को कलंकित कर रहा है।